हाई दिस इस रुचिशा वेल्कम टि दा किचन निंजा आजगी जो डिश है वो है फाइं मिनिट ट्विक देशी वाफल तो आए देखते हैं कैसे बनाते हैं कि अज़े बनाने वाली हूँ वो एक फाइफ मिनिट इज़ेड है बहुत ही क्विकली और बहुत ही चदी बन जाएगा तो सबसे पहले अज़े मैंने एक पैन लिया यहां पर घी स्प्रेट किया है आज जो मैं बनाने वाली हूँ वो है देशी वाफल तो देखे ही कैसे बनाते हैं मैंने पैन पर घी स्प्रेट किया है ब्रेट स्लाइस ली है मैंने यहां पर तीन ली है लो फ्लेम पर हम इसे अच्छे से से शे दूसरे साइट से भी अच्छे सी इसको फलका सा क्रिप्स करेंगे अब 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 एक दम स्लो करनेके एक लियर पे मैंने यहां पर डेरे मिल डाला है आप अपने चॉइस की कोई भी चॉकलेट डाल सकते हो जो भी चॉकलेट आपके बच्चे कहा के वह आप डाल सकते हो दूसरा लेयर डाले के वा इस पर मैंने फाइस्टार एड की है आप बारबन, किट-कैट, कोई भी चॉकलेट आप कर सकते हो अब अब इसे हां अच्छे से प्रेस कर देंगे और एकदम क्रिस्प हो दोनों साइट से तब तक अबने से लो फ्लेम पे सेकेंगे अब तोड़ अब देख से खाएं और गी आड़ कर देख से अब अब देख से खाके वाव वानी फिलिंग आजाएगी अच्छे से अंदर से चोकलेट भी अमरी मेल्ट हो जाएगी और एकदम लो फ्लेम पे आपको इसे सेखना लेगा आप देख सेकते हो रिस्पी बने लगा है तोड़ प्रिस्पी आपको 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 इसे ले लेंगे इसे कट कर देंगे अगो मैं सर्फ करेंगे एसके ओपर हम भड़ा ऐसरी आइस क्रिम 죽 आइश क्रिम भी आप पर अपने चॉइस की आड़ कास्ते हो मैंने यह पर वेनिला की आट किया है आप चोकलेड चॉको चिप ब्लुबेरी कुछ भी आइड कर सकते हो मैं चॉकलेट सिर्फ नहीं आट अब इस पर थोड़े टेजमी के पीसिज आड़ करेंगे बहुत ही सिंपल और डिलिशिज रेसिपी है बच्चे इसे देखके खाने को पसंद करेंगे आप एक बर इसे जरूर प्राइ करिएगा अगर आपके घर पे कोई गेस्ट हो तो भी आप एस डेजर्ट क्विक डेजर् हुआ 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 है